हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम एक कहानी पढ़ते हैं जिसका नाम है पेड़ की गवाही। चाणक्य। चाणक्य का नाम भला किसने नहीं सुना होगा। सम्राट चंद्रगुप्त के महामंत्री थे चाणक्य। उनकी सूझबूझ के अनेक किस्से और कहानियां प्रसिद्ध हैं। प्रसिद्ध यानी फेमस है, चारों तरफ बोली जाती हैं कहानियां। कहा जाता है कि एक बार सम्राट चंद्रगुप्त के दरबार में एक बूढ़ा किसान रोता रोता आया और बोला, महाराज मैं तो लुट गया, बर्बाद हो गया। मेरा मित्र शीलभद्र मेरा सारा जमा धन हड़प गया। हड़प यानी उसने सब कुछ ले लिया जबरदस्ती। चंद्रगुप्त बोले, साफ साफ कहो क्या बात है? वह कहने लगा, महाराज मैं एक गरीब किसान हूँ, मेरा नाम पंचानन है। कुछ समय पूर्व मैं तीर्थ यात्रा पर निकला था। जाते समय मैं अपना सारा जमा धन अपने मित्र के पास रखकर गया था। मैंने कहा था कि तीर्थ यात्रा से लौटने पर ले लूंगा, परंतु अब वापस आने पर वह मेरा मित्र मुझे पहचानता भी नहीं। कहता है कि कौन सा धन, कैसा धन, मैंने तो तुम्हें पहले कभी ही नहीं देखा है। महाराज मैं क्या करूं, मेरे साथ न्याय कीजिए। महाराज ने पूछा, तुम्हारा धन कितना था? किसान बोला, महाराज पांच हजार सिक्के। महाराज ने पूछा, क्या तुमने अपने मित्र के साथ कोई लिखा पढ़ी की थी? क्या तुम्हारा कोई गवाह है? गवाह यानी जो तुम्हारी गवाही दे सके। किसान ने सिर झुकाकर कहा, महाराज मैं अपने मित्र पर बहुत अधिक विश्वास करता था, इसलिए कोई लिखा पढ़ी नहीं की। मंदिर के बाहर उस स्थान पर दोपहर में कोई आता जाता भी नहीं। अतः मुझे धन देते हुए और शीलभद्र को धन लेते हुए किसी ने भी नहीं देखा। महाराज ने आज्ञा दी, आज्ञा यानी आदेश दिया। तो महाराज ने आज्ञा दी कि शीलभद्र को बुलाया जाए। शीलभद्र आया। किसान ने फिर अपनी बात दोहराई। महाराज ने शीलभद्र से पूछा, क्या ये किसान ठीक कह रहा है? शीलभद्र बोला, महाराज यह बूढ़ा आदमी झूठ बोल रहा है, मैं तो इसे जानता तक नहीं। किसी अनजान व्यक्ति का धन भला मैं अपने पास क्यों रखता, वह भी बिना किसी लिखा पढ़ी के। इन महाशयों को तो मैंने आज पहली बार देखा है। यह किस मंदिर का जिक्र कर रहे हैं, मैं तो उस मंदिर को जानता भी नहीं। फिर वहां जाने की बात तो बहुत दूर की है। महाराज ने अपने महामंत्री चाणक्य की ओर देखा। महामंत्री ने उन दोनों को अगले दिन सुबह दरबार में उपस्थित होने का आदेश दिया, यानी हुक्म दिया।
चाणक्य ने महाराज से कहा, आप इस मुकदमे का फैसला मुझ पर छोड़ दीजिए, मैं स्वयं न्याय करूँगा। सुबह होते ही दोनों सभा में उपस्थित हुए। दोनों ने अपनी अपनी बात दोहराई। महामंत्री ने किसान से पूछा, तुमने मंदिर के बाहर किस स्थान पर धन दिया था? वह बोला, महोदय, मंदिर के बाहर एक पीपल का पेड़ है, उसके चबूतरे पर शीलभद्र बैठा था, वहीं मैंने उसे धन दिया था। महामंत्री ने पूछा, धन देते हुए तुम्हें किसी ने देखा हो या ना देखा हो? पेड़ ने तो अवश्य ही देखा होगा। बूढ़ा आदमी सकुचाते हुए बोला, जी महाराज। मंत्री बोले, जाओ पेड़ को बुला कर लाओ, वह गवाही देगा। हिचकिचाते हुए किसान पेड़ को लेने चला गया। सुबह से दोपहर होने को आई, परंतु किसान लौटकर नहीं आया। शीलभद्र बैठे बैठे परेशान हो गया। महाराज ने पूछा, क्या मंदिर बहुत दूर है जो बूढ़ा आदमी अभी तक नहीं आया? भूख प्यास तथा गर्मी से परेशान झल्लाया हुआ शीलभद्र बोला, महाराज, मंदिर तो कोई ज़्यादा दूर नहीं है। मैं इतनी देर में मंदिर तक बीस चक्कर लगा सकता था, लेकिन वह बूढ़ा आदमी गया हो तब ना, वह तो बहुत झूठा और पाखंडी है, ज़रूर घर जाकर खा पी के आराम कर रहा होगा। महामंत्री ने मुस्कुराते हुए शीलभद्र से पूछा, क्यों मित्र, अभी तो तुमने कहा था कि तुम तो वहाँ गए ही नहीं थे, अब तुम कैसे कह रहे हो कि मंदिर पास ही है? निश्चय ही वह बूढ़ा किसान सच कह रहा है और तुम झूठ। तुमने अवश्य उसका धन हड़प लिया है। अब अपनी इच्छा से उसका धन वापस कर दो, नहीं तो राजदंड के भागी बनोगे। राजदंड यानी राजा द्वारा दिया गया दंड। शीलभद्र स्वयं अपनी बात के जाल में फंस चुका था। उसने अपना अपराध स्वीकार कर लिया। उसने बूढ़े का धन वापस दे देने का प्रण भी किया। थोड़ी ही देर में वह किसान आया। वह बहुत ही थका थका सा लग रहा था। वह बोला, महोदय, मैंने पेड़ से बहुत अनुनय विनय की, परंतु वह गवाही देने नहीं आया। महामंत्री चाणक्य ने कहा, नहीं, वह नहीं आया था, वह गवाही देकर चला गया। तुम्हारा मित्र शीलभद्र मान गया है कि उसने तुम्हारा धन लिया है, अब वह वापस देने को भी तैयार है। इस प्रकार चाणक्य ने अपने बुद्धि कौशल द्वारा बिना प्रमाण एवं साक्ष्यों के दूध का दूध और पानी का पानी कर दिया। तो बच्चों, इस कहानी से हमें यह मौलिक ज्ञान मिलता है कि न्याय सोच समझकर ही करना चाहिए। न्याय तो होता है देर सवेर, लेकिन सोच समझकर न्याय अवश्य होता है। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों, ये कहानी आपको पसंद आई होगी। अब इसका अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।